हेलो फ्रेंड्स हाई दिस आशीश और वेलकम टू अनधर इंट्रस्टिंग वीडियो आज के इस वीडियो में बात करेंगे ITC स्टॉक को लेके देखेंगे इसकी जनम पत्री खोलेंगे और देखेंगे कि कहां पे क्या प्राइस लग रहे हैं काफी यह अपसाइट दिखा चुक है पिछले कुछ महीनों के अंदर अब और कितना उपर जा सकता है उस सब के बारे में स्टडी करेंगे डीटिल में तो अगर हमें ITC की स्टडी करनी है तो उससे पहले इस थोड़ा सा मैं आपको बिजनस समझा देता हूं कि ITC बिजनस काम कैसे करता है यहाँ पे भी कुछ न कुछ आपको insights जरूर मिलेंगी सीखने को तो पहले अगर मैं आपको screen पे दिखा हूं तो ITC के अंदर 4-5 बिजनस आते हैं पहला बिजनस है इनका FMCG बिजनस जिसमें almost 27% जो काम है न ITC का बोल सकते हैं 27% revenue ITC का यहाँ से आता है FMCG बिजनस से उसके बाद है यह hotel business जो hotels है ITC के अगर आपने देखे हो बड़ यहाँ से बहुत ही छोटा revenue आता है which is only 2% revenue आता है और यहाँ पर भी merger की बात चल रही है कि यहाँ पर इसको demerge कर दिया जाएगा मतलब कि अभी ITC का पार्ट नहीं रहेगा एक अलग company खोली जाएगी जहाँ पर hotel का ही पार्ट होगा तो इसको यहाँ से हटा दिया जाएगा ITC के अंदर से उसके बारे में भी बात करेंगे उसके बारे में मैंने एक detail video पहले भी बनाया था ITC का जिसमें मैंने पूरा hotel business बताया था आपको कि यह किस तरीके से काम करता है उस video को जरूर देखेगा मेरे channel पर ही आपको मिल जाएगा उसमें hotel business के उपर मैंने detail में बात करी थी आज मैं क किसी दूसरे segment के उपर इनके बात करूँगा और वो segment इनका ऐसा segment है जहां से 80% profit आता है revenue तो अलग-अलग segment से आता है बट 80% profit उसी segment से आता है बात करते हैं उसके बाद third इनका है agriculture business जहां से 21% इनका revenue आता है profit नहीं revenue मलब sales एक किसम से उसके बाद paper products होते है packaging में जो papers use होते ह यहां पर आप देख सकते हैं यहां से भी almost 11% आता है तो यह होगा इनके चार business एक और business होता है इनका जो कि है cigarette business आपने देखा होगा cigarettes आती है market में most of the brands है ITC के ही brand से cigarettes आप देखते है market में और उसका अगर मैं revenue की बात करूँ 40% revenue वहाँ से आता है ठीक है तो अभी तक हमें य FMCG से 27% होटल से 2% agriculture जो इनके agriculture मतलब जो spices होती है ना मिर्चें जो बनती है और जो आटा जो raw material बनता है वहां से almost 21% है FMCG के अंदर इनके बहुत सारे products आते हैं जैसे कि आपने देखा होगा आशिरवाद आटा आता है bingo chips आते हैं तो वो सब FMCG products हो गए उसके बाद जो fourth इनका paper product होता है जहां से paper packaging होती है वहां से 11% तो यह तो हो गया revenue wise बट अगर मैं profit wise बात करूँ ना यहां पर तो profit इन सब को मिला कर भी इतना profit नहीं आता है जितना एक ही segment से आ जाता है और वो है इनका cigarette business cigarette में जो sale होती है वो तो 40% की sale होती है बट profit जो होता है पूरे ITC का उसका 80% profit जो है वो cigarette business से ही आ रहा है यहां पर देख सकते हैं mention क्या हो है कि 40% जो है वो revenue आता है यह cigarette business से लेकिन 81% contribution towards the profit before income tax right so 81% profit सरफ इनके cigarette business से आता है आज इस वीडियो में cigarette business की बात करेंगे और मैं आपके इनको stock के technical views भी दिखा देता हूँ कि यहां पर देखिए आप stock agreement हुआ है almost 275% growth हो चुकी है यहां पर ITC की कुछ महीनों के अंदर और बहुत ही beautifully यह चल रहा है तो इसका मतलब यह maximum जो revenue आ रहा है वो तो इनका cigarette business से आ रहा है 80% profit तो इसका मतलब कुछ तो हो रहा है cigarette business में तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि मैं आपको दो और cigarette business दिखाता ह है range के bottom पे आते हैं तो upside दिखाते हैं upside में आते हैं तो downside दिखाते हैं आप देख रहे हैं यह VST यह सरफ cigarette business में काम करता है तो यह तो नहीं चल रहा है इतना अगर मैं आपको दूसरा एक और cigarette business दिखा हूं जो third number पर आता है सबस्यादा sale में वो है गोद्रेश फिलिप अगर इसका दिखाएं तो यह भी काफी टाइम से एक range में था अभी ही इसकी range अगर आप यहां पर देखें तो थोड़ी से break होई है यह देख रहे हैं आप एक range में था prices और अब range से थोड़ा सा बाहर गए हैं उसके बाद उनी पर support ले तो आप फिर यहां पर है अभी भी यह weekly chart ह है तो आप देख सकते हैं काफी टाइम से यह prices भी range पे हैं तो अब हमें यह समझना important होगा कि अगर यह दो stocks VST और जो दूसरा मैंने आपको दिखाया यह दोनों तो cigarette में काम करते हैं तो इनके तो prices इतना appreciate नहीं हो रहे फिर ऐसा क्या है कि ITC जिसका 80% profit cigarette से ही आता है वो इत उसको यहां से हटाया जा रहा है तो उससे क्या फाइदा हुआ अगर hotel business हटाया जा रहा है hotel business आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि hotel business में बहुत सारी investments लगती है तो लेकिन अभी हमने देखा उसका revenue है सिरफ 2% है तो अगर मेरा एक business है मेरे business के अंदर आशीश का business मैं चलाता और उनमें से एक business जो है मेरा बहुत सारा capital मेरे main business का ले लेता है लेकिन वहां से मुझे कुछ profit नहीं आते है आप समझें तो अगर मैं उस company को ITC से हटा दूँ तो ITC के अंदर तो अच्छा revenue मुझे देखेगा अच्छे profits भी दिखेंगे वो business मेरा बहुत सारा पैसा ले ले देखें कि total जो target price किसी यहां पर source है को इनको आप देख सकते हैं को बहुत बड़े players हैं यह भी इनका जो target price हाया है 530 का price यह बता रहे हैं ITC का अभी 430 के असपर चल रहा है और अगर आप देखें तो उन्हेंने bifurcations भी कर रहा है कि किस segment से क्या price होना चाहिए तो अगर म FMCG business जो इनका अभी हमने देखा आशरवादाटा, bingo chips, biscuits, नमकीन, वो सब यहां से आ रहा है, agriculture, spices से आ रहा है, paper product और hotel business तो अभी hotel business तो अलग हो जाएगा और hotel business के उपर मैंने इनका detail analysis किया था last video में, वो video जरू देखेगा मेरे channel पे आपको मिल जाएगा बट आज मैं आप taxes, हमारे यहां पर इंडिया में इतने ज़्यादा taxes हैं अभी, और specially in cigarette business, tobacco business में, उसकी वजह से थोड़ा सा यहां पे कुछ problem तो नहीं आ रही, या फिर अभी वो taxes किस तरीके से चल रहे हैं, वो मैं आपको यहां पर दिखा देता हूँ, उससे आपको पता चलेगा कि cigarette industry कैसे फोकस कर रही है, क्योंकि main revenue और profit ITC का cigarette से ही आ रहा है, तो अगर हम सर्फ cigarette business को understand करते हैं, तो 80% हमें ITC के बारे में पता चल जाएगा कि क्या होने वाला future में, यहां पर दिखे एक article है, उसमें mention किया गया है, the tobacco industry is booming, ठीक है, despite the fact कि हो एक human body को फरक पड़ता है, बड़ वो मे है, and we are the second largest consumer of tobacco, right, उसके बाद यहां पर impact of GST बताया गया है, कि जो tobacco industry है, उसमें अंदर एक तो GST लगता है, उसके बाद एक NCCD tax भी लगता है, और अभी जो NCCD tax है, उसको यहां पर बढ़ा दिया गया है, कि अगर आप देखें, यहां पर mention किया गया है, कि it was proposed that NCCD will be revised by upward 16%, वहां पर थोड़ी सी, फिर से 16% इसको बढ़ाया गया है, बट GST जो है न, अगर हम normal इंडिया में GST देखें, 18% लगता है, बट cigarette और टबाको के case में, वो भी 28% का GST लगता है यहां पर, और NCCD और बाकी taxes लो लग रहे हैं, वो सब मिला कर इतना ज़्यादा हो जाती है कि जो आप cigarette market से लेते हैं, यह देखें यहां पर excise duty, NCCD, compensation से सब बताया गया उसका bifurcation, यह depend करता है कि आपके cigarette की length कितनी है, उस पर भी depend करता है, मुझे भी नहीं पता था, जो मैंने थोड़ी सी study करी तो मुझे पता चला, मैं smoke तो नहीं करता हूँ, बट हाँ, आज के जो भी smoke करेगा, आपके circle में भी उसको बोलिएगा कि length थोड़ी से देखके smoke करें, जतनी छोटी length होगी, उतना ज्यादा taxes में वरक पड़ेगा, so community point यहां पर आप देख सकते हैं कि जतना यहां पर excise duty लग रही है, उसके बाद यहां पर NCCD लग रहा है, उसके बाद यहां पर compensation cess लगता है, तो इतने सारे taxes मनाने के बाद यहां पर थोड़े से prices बढ़ जाते हैं, बट एक अच्छी बात यह है यहां पर कि अभी जो मैं इसका article पढ़ रहा था, ITC का detail में, वहां पर बताया गया है कि जो अभी taxes यहां पर लग रहे थे, उनको थोड़ा सा यहां पर illegal manufacturing होती है, illegal मतलब जो किसी brand से related नहीं है, लोग उस तरीके के cigarettes पीना स्टार्ट कर देते हैं, क्योंकि वो उनको सस्ते prices पर मिलती है, especially in villages, तो यहां पर GST में तो कोई compensation बढ़ाया नहीं गया, बट यह को NCCD जो component है, वहां पर थोड़ा सा revise किया गया है, लेकिन उससे कोई ब बहुत जादा नहीं बढ़ाया गया, बजट में थोड़ा सा जरू बढ़ाया गया, इस वज़े से एक अच्छी पार्ट है, तो इससे यह पता चलता है कि government का जो नजरिया है, वो यह मान रहे हैं कि already हम taxes यतने ले रहे हैं tobacco के अंदर, अगर हम इसको और बढ़ा देंगे, तो हमारे taxes आने बंद हो जाएंगे, illegal manufacturing शुरू हो जाएगी, तो इससे better है कि 28% बहुत होता है, GST लेना, उतना ही लें उसको ज्यादा नाम बढ़ाएं धिरे-धिरे, which is a good part, मैंने आपको बोला था कि दो reason हैं जिसके वज़े से ITC के prices उपर जा रहे है, एक तो मैंने आपक maximum 80% वहाँ से आ रहा है, उसके बाद FMCG, Agree और paper products, तो अगर हम ये 2-3 main products देखें यहीं से सबस्यादा revenue आ रहा है, तो उसका सबसे बड़ा reason क्या है, कि अगर आप इनके margins देखें, margins इनके बहुत अच्छे हैं as compared to बाकि जो इनके competitors हैं, जो VST और मैंने फिलिप्स आपको stock दिखाया, जो नहीं चल रहे अभी, बट ये क्यों चल रहा है, उसका एक reason ये है, कि अगर यहाँ पर आप cigarette business देखें, तो ये 60% margins हैं, almost यहाँ पर, 67% तक चले गएते, और काफी सालों से margin, yearly margins में आपको दिखा रहा हूँ, कितने अच्छे चल रहे हैं, अगर मैं के आपको competitors के margin यहाँ पर दिखा हूँ, तो second Philips का अगर देखें, तो ये देखें, से Philips के margins हैं, वो 19-20% के margins है, तो उनके margins जादा नहीं है, इसी वज़े से वो नहीं खेल पार है, अब margins क्यों जादा नहीं है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, डीटेल बताऊंगा, fact and figures के साथ, मैं स 30% VST का हो गया, Philips का 20% के आसपस है, whereas अगर हम ITC का देखें, तो 60% तक यहाँ पर margins हैं, अब यहाँ margins अच्छे क्यों है, उसका reason है, सबसे बड़ा reason है, brand value, तीनचा reason है, सबसे बहला reason, brand value, brand value ITC की इतनी अच्छी है, क्योंकि वो अपने pricing को बढ़ा भी देंगे, कल को gold flick cigarette ज gold flick पीएंगे, क्योंकि यह एक ऐसी चीज़े होती है, tobacco business, liquor business, यह लोग जल्दी से अपने brand को shift नहीं करते हैं, अगर आप में से भी कोई smoke करता होगा, या आपके circle में कोई करता होगा, तो आप भी इस चीज़ को महसूस कर पा रहे होंगे, कि अगर वो बंदा एक brand की cigarette पी र होगे और वो ही यहां पर ITC कर भी रहा है, पहली चीज, दूसरी चीज, उसका distribution network बहुत अच्छा है, क्योंकि वो FMCG में भी काम करता है, वो और paper products में भी काम करता है, वो hotel industry में भी, तो उसको distribution, उसके vendors बहुत हैं, वो ऐसे ऐसे areas तक जा सकता है, जहां पर बाकि उसके competitors, VST यहां पर है, उसका distribution network बहुत अच्छा है, जिससे उसके supply chain बहुत अच्छी हो जाती है, तीसरी important चीज, कि वो product में बहुत ज़्यादा innovations करता रहता है, उसकी काफी ज़्यादा, उसकी balance sheet में मैंने जाकर देखा है, काफी नए नए तरीके की cigarettes हर साल almost लाता रहता है, तीन से इस वज़े से यह brand value बन चुकी ITC की, वहां से लोग हिलना नहीं चाहते, उस वज़े से company के margins बहुत अच्छे है, अब यहां पर मैं आपको और चीज दिखा देता हूं, जो मुझे यहां देखने को मिली company की, जो सायद मुझे एक ही point लगा जो उसका negative दिखा मुझे, वो है इसका dividend, अगर आप dividend देखें, यहां पर company 2.84% का देती है, अब आप बोलेंगे dividend तो बहुत अच्छा है, आप इसे negative क्यों बोल रहे हैं, मैं negative इसको इसलिए बोल रहा हूं, कि अगर आप यहां पर जाएंगे ना, इसकी profit and loss statement में, तो एक और parameter हमें dividend के साथ देखना चाहिए which is called dividend payout, अभी dividend payout क्या होता है, dividend payout मतलग अगर आप देखें कितना net profit आ रहा है ना, जैसे company का net profit आ रहा है 19,000 करोर्स का, उस 19,000 करोर्स में से कितना पैसा company dividend के रूप में अपने investors को दे देती है, तो यहां पर आप देखें, dividend payout 100% है, बहुत सारा का सारा net profit, company ने dividends में तो आप बोलेंगे तो अच्छी बात है, अच्छी बात है, dividend आ रहा है, बड़ इस चीच को आप इस तरीके से देखिए, कि company के पास इसका मतलग कोई opportunities नहीं है, क्या grow ने की, और opportunities मलग कहीं पर वो और पैसा investी नहीं कर पा रहें, उनको कुछ समझी नहीं आराम, और कहां invest क करें, तो जो पैसा हमारे पास बच रहा है, हम investors को as a dividend बाट देते हैं, तो मैं as a see, देखिए अच्छी बात भी है, बड़ मुझे हमेशा as a stock market के investor के point of view से देखना चाहिए, कि इसका मतलग कमपनी के पास कोई ज़्यादा opportunities नहीं बची, या फिर company grow नहीं करना चाहती, यह द अब इन्यू सरकल में चलता रहेगा हर साल, तो company थोड़ा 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 grow करती रहेगी, ऐसी कहीं companies होती हैं, जैसे कि मैं आपको example देता हूँ, Colgate, अगर आप Colgate का भी dividend payout देखेंगे तो बहुत ज़्यादा है, बड़ ऐसा नहीं हो, companies गलत हैं, बड़ हाँ उनके पस अब और opportunities नहीं है, क्योंकि उन्होंने पूरी market, let's say इंडिया में 100 people smoke करते हैं, FMCG products use करते हैं, तो उन्होंने almost पूरी market को capture किया हुए, अब उनके पस और ज्यादा growth नहीं है capture करने की, I hope it is making sense, if it is making sense तो like कर दीजेगा, तो ये एक अच्छी बात लगी मुझे, द 29 की price to earnings चल रही है, 3 साल पहले 20 की price to earnings थी, 5 साल पहले 21 की price to earnings थी, earnings जरूर बढ़ी है, बड़ क्या इतनी बढ़ गई है कि 20 से सीधा 29 की price to earnings 3 सालों में आ गई है, इसी वज़ा से मैं बोलूँगा, थोड़ा सा मुझे यहाँ पर सस्ता नहीं मिल रहा, मैं किस तरीके से investment करत आँ मेरी investments रहती है, value-based investments, value-based investments का मतलब जो stock अच्छा है और सस्ते prices पे available है, तो यह stock अच्छा है, बड़ सस्ते prices पे तो नहीं है, तो इसलिए मैं अभी शायद इसमें investment नहीं करूँगा, यह कोई buy-sell recommendations नहीं मैं यहाँ पर देता हूँ, guys, इस इसको इस disclaimer मानियेगा, कितनी मैंने आपको learnings दी हैं, तो learnings पर focus करिए कि किस तरीके से हम stocks को pick कर सकते हैं, अगर आप भी मुझसे value investment सीखना चाहते हैं, description में आपको details मिल जाएंगी, thank you, bye-bye and have a great day, subscribe नहीं करा, मुझे पता है आपको कुछ लोग ने कर लीजेगा, thank you, motivation मिलता है, thank you, bye-bye and have a great day.